स्वागत है आप सभी का विज्ञान की कक्षा में। कक्षा 8 के विद्यार्थियों के लिए आज हम अध्याय 9 जंतुओं में जनन, इस अध्याय से संबंधित प्रश्नोत्तर श्रृंखला के प्रश्नों पर हम और उनके उत्तरों को हम ध्यान से देखेंगे, समझेंगे और रेखा चित्र के माध्यम से जितना संभव हो सके अच्छे से अच्छा जानने का प्रयास करेंगे। इससे पहले जो ये टॉपिक हमारा चल रहा था जंतुओं में जनन, इसमें हमने आप सबके सामने प्रश्न संख्या 4 और इससे पहले के प्रश्न अर्थात प्रश्न संख्या 1, 2, 3 और 4, इन प्रश्नों पर हम चर्चा कर चुके हैं। आज हम प्रश्न संख्या 5 से स्टार्ट करेंगे। यदि आपने इससे पहले प्रश्न अभ्यास से संबंधित उत्तरों को आपने न देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके हमने लिंक प्रोवाइड कराया है, आप उस लिंक पे ओके करके वो देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। अध्याय 9 हमारा है। अध्याय 9 जंतुओं में जनन, विषय अध्यापक आनंद कुमार शुक्ला के साथ अध्याय 9 जंतुओं में जनन, प्रश्न संख्या 5 से हम स्टार्ट कर रहे हैं। प्रश्न दिया हुआ है कि युग्मनज और गर्भ में दो हमको विभिन्नताएं बतानी है। युग्मनज और गर्भ में विभिन्नताएं लिखेंगे हम। उसके बाद यहाँ पर एक तरफ डायग्राम बनाएंगे जिसमें एक तरफ हो जाएगा युग्मनज और दूसरी तरफ लिखेंगे गर्भ। इसमें हमको अंतर लिखना है। तो युग्मनज में जो दो हमको बताने हैं, युग्मनज में क्या होता है कि निषेचन के समय शुक्राणु और अंडाणु संलयित होकर एक हो जाते हैं। इसके परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। इसके परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। और इसके विपरीत हम देखेंगे गर्भ में क्या होता है कि युग्मनज विकसित होकर क्या होता है कि युग्मनज विकसित होकर भ्रूण बनता है और भ्रूण की वह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक अंगों की पहचान हो सके गर्भ कहलाता है। गर्भ में शिशु के अंगों की पहचान आसानी से की जा सकती है, परंतु युग्मनज के निर्माण में उसकी पहचान नहीं की जा सकती। इसके अतिरिक्त देखते हैं दूसरा जो अंतर है युग्मनज में देखेंगे कि युग्मनज यह एक एकल कोशिका है, ये सिर्फ एकल कोशिका है, एक अंडाणु और एक शुक्राणु मिलकर के संलयित होता है तो एकल कोशिका होती है ये, या बहुकोशिका होती है। चलिए प्रश्न संख्या 2 देखेंगे। प्रश्न है अलैंगिक जनन की परिभाषा लिखिए, जंतुओं में अलैंगिक जनन की दो विधियों का वर्णन कीजिए। उत्तर जानेंगे इसका। अलैंगिक जनन जनन की वह किस्म जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है। इसमें क्या होता है कि केवल एक ही जीव भाग लेता है, अलैंगिक जनन कहलाता है। एक ही जीव भाग लेता है, अलैंगिक जनन कहलाता है। जंतुओं में अलैंगिक जनन की विधियां निम्नलिखित हैं। कौन कौन सी विधियां हैं देखेंगे हम। पहली विधि है द्विखंडन विधि। कौन सी है? द्विखंडन विधि। द्विखंडन में क्या होता है कि दो खंडन जीव को शरीर लंबवत अनुप्रस्थ खांच दो बराबर भागों में विभाजित हो जाता है। मतलब क्या हुआ कि जीव जो होता है वह दो बराबर भागों में विभाजित हो जाता है। जैसे ये जीव मान लेते हैं, ये दो बराबर भागों में विभाजित हो गया तो एक से दो जीव बन गए। ये अनुप्रस्थ भी हो सकता है और अनुप्रस्थ भी हो सकता है और इसके अतिरिक्त लंबवत भी हो सकता है। ठीक है, ये अनुप्रस्थ भी और लंबवत भी दोनों प्रकार से ये विभाजित हो सकता है। ये अनुप्रस्थ हुआ और ये लंबवत भी हो सकता है। प्रत्येक भाग जनक के समान होता है, दो भागों में विभाजित हो जाएगा उसके बाद, और एक जैसे ही दो भाग, जनक का अर्थ हुआ कि एक जैसा दूसरा भाग समान उत्पन्न हो जाएगा। ये देखिए अमीबा है, ये अमीबा है। अब अमीबा दो भागों में बराबर यहाँ पे विभाजित हो रहा है और बाद में चल करके दो संतति यहाँ पे उत्पन्न हो गई। ठीक है, अब इसमें देखते हैं क्या होता है। जनन की यह विधि प्रोटोजोआ, अमीबा और पैरामीशियम आदि में होती है, जिनमें यही विधि आवश्यक रूप से कोशिका विभाजन की विधि है, जिसके परिणाम स्वरूप संतति कोशिका का पृथक्करण होता है। बहुकोशिकीय जंतुओं में भी इस विधि को देखा गया है, जैसे सी एनीमोन में लंबवत खंडन तथा प्लेनेरिया में अनुप्रस्थ खंडन। दूसरी विधि मुकुलन। मुकुलन देखते हैं। मुकुलन एक प्रकार की अलैंगिक जनन क्रिया है जिसमें नया जीव जो अपेक्षाकृत छोटे पुंजों की कोशिकाओं से निकलता है, आरंभ में जनक जीव में मुकुलन बनता है। मुकुलन अलग होने से पहले जनक का रूप धारण कर लेता है, जैसे बाह्य मुकुलन में या जनक से अलग होने के पश्चात आंतरिक मुकुलन में। बाह्य मुकुलन स्पंज, सिलेंट्रेटा जैसे हाइड्रा, चपटे कृमि और ट्यूनिकेट में मिलता है, लेकिन कुछ सिलेंट्रेट जैसे ओबलिया पोलिप की अपेक्षा मेड्यूसी पैदा करते हैं। ये मुकुलन का एक उदाहरण यहाँ पर हम प्रस्तुत कर रहे हैं रेखा चित्र के माध्यम से। आप देखिए किस प्रकार से मुकुलन हो रहा है। देखिए ये हाइड्रा में मुकुलन हो रहा है। यहाँ पर आप देखते हैं कि ये उसी के समा सम हाइड्रा के जनक ये है आपका हाइड्रा जनक है। देखेंगे अब इसमें क्या हो रहा है, मुकुलन हो रहा है। छोटा सा यहाँ पर एक पुंज निकला है और यही विस्तारित हो रहा है, धीरे धीरे ये बड़ा हो जाएगा और बड़ा होकर के ये इस जनक भाग से अलग हो जाएगा और उसी के समान, अपने जनक के समान उसकी संतति होगी। ठीक है, साथ उसके बाद के प्रश्न हम आपके सामने कल लेकर आएंगे। धन्यवाद।